हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है साथियों आप सभी का SPSHUKLA EDUCATE परिवार में। मैं SPSHUKLA आप सभी विज्ञ साथियों का स्वागत, वंदन एवं कोटि कोटि अभिनंदन करता हूं। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अभी कुछ दिनों से जो है छुट्टी पर हूं, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके बीच में घर से ही कुछ ना कुछ आप लोगों की पढ़ाई में इजाफा करते रहें। इसीलिए थोड़ा सा आज हम आधुनिक काल जो कि आने के बाद शुरुआत करेंगे, आधुनिक काल जिसकी शुरुआत जो है आने के बाद आपकी की जाएगी, उसी आधुनिक काल पर हम आपसे थोड़ी सी चर्चा पर चर्चा करते हैं। आधुनिक काल के अंतर्गत हम काव्य खंड में जो अध्ययन करेंगे उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक प्रश्न जहां से आपका बनता है उसी पर चर्चा कर लें। आधुनिक काल का काल विभाजन आप अलग-अलग विद्वानों के अनुसार पढ़ते हैं तो अलग-अलग देखने को मिलता है। इसके जो काल विभाजन मिलते हैं आधुनिक काल में, जिसमें आपका आता है पुनर्जागरण काल, जागरण सुधार काल, छायावाद युग या स्वच्छंदता काल, प्रगतिवादी काव्यधारा, प्रयोगवाद एवं नई कविता। तो देखिए, पुनर्जागरण काल जिसको कि भारतेंदु काल के नाम से जाना जाता है। एक प्रश्न का जवाब आप बच्चे दीजिए, अभी मैं आप लोगों को जवाब देखूंगा कि कितने सारे बच्चों ने दिया है जवाब। एक प्रश्न आपका पूछा जाता है कि पुनर्जागरण काल को भारतेंदु काल कहा गया किसके नाम के कारण, या किसके नाम के कारण पुनर्जागरण काल का नाम भारतेंदु काल पड़ा। आप बच्चे कमेंट करके बताइए। आप सभी साथियों से यह मेरा प्रश्न है कि पुनर्जागरण काल का नाम भारतेंदु काल पड़ा तो किसके नाम के कारण, आप जल्दी से बताइए। जागरण सुधार काल को ही द्विवेदी काल कहा जाता है। तो दूसरा प्रश्न आपका यह बनता है, द्विवेदी काल का नामकरण किसके नाम पर हुआ। मैं आपको ऑप्शन भी दे सकता हूं, शांतिप्रिय द्विवेदी, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर राम अवध द्विवेदी। तो आप बच्चे कमेंट करके बताइए, जागरण सुधार काल का नाम द्विवेदी काल पड़ा किसके नाम पर, या किसके नाम के कारण जो है जागरण सुधार को ही द्विवेदी काल कहा गया या द्विवेदी काल हुआ। इसके बाद आता है बात छायावाद युग या स्वच्छंदतावाद काल। छायावाद युग को स्वच्छंदतावाद कहा गया। एक दो प्रश्न यहाँ से बनते हैं कि छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस आलोचक ने किया था। आपसे प्रश्न मेरा है, छायावाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस आलोचक ने किया था। इस प्रश्न का जवाब आपको फटाफट कमेंट के माध्यम से देने हैं। बहुत छोटी वीडियो होगी साथियों और बहुत ही ज्ञानवर्धक बातें होंगी जो आपको क्लास में अक्सर बताते रहते हैं, उन्हीं चीज़ों को यहाँ पर आपके बीच में बहुत कम समय में करने का प्रयास करेंगे। प्रगतिवादी काव्य धारा, प्रगतिवादी काव्यधारा से भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं कि प्रगतिवादी काव्य सृष्टि है, जैसे कि आपको पता है कि वर्ग चेतना प्रधान सृष्टि में इसका स्थान आता है। द्वंद्वात्मक भौतिक विकासवाद किस काव्यधारा का आधार रहा है, प्रश्न पूछा जाता है। तो प्रगति, प्रगतिवाद के ही अंतर्गत द्वंद्वात्मक भौतिक विकासवाद काव्यधारा का जो आधार है उसका आधार यहीं से लिया जाता है। कई मर्तबे ये प्रश्न पूछा कि प्रगतिवाद का आधार क्या है, तो प्रगतिवाद का आधार द्वंद्वात्मक भौतिकवाद होता है या द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है। यहाँ से बहुत सारे अच्छे से प्रश्न बनते हैं। फिर बात आती है प्रयोगवाद एवं नई कविता की। प्रयोगवाद एवं नई कविता, देखिए नाम से ही लग रहा है प्रयोगवाद एवं नई कविता। अब जब हम इस पर प्रयोगवाद पर अगर चर्चा करें तो आपसे सीधे तौर से प्रश्न बनता है कि प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है, वरन वह साधन है, यह कथन किस वाद से संबंधित है, तो आप प्रयोगवाद में ही इसका चर्चा करते हैं। और प्रयोगवाद की बात हो, अज्ञेय का नाम ना है, अज्ञेय का मतलब सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सायन, अज्ञेय। कभी-कभी सीधे तौर से यही प्रश्न पूछ लिया जाता है कि प्रयोगवाद के अंतर्गत या अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सायन, अज्ञेय। या फिर प्रश्न आपसे यह जान लेता है कि प्रयोगवाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रयोगवादी कवि का मुख्य तथ्य क्या था, तो जो प्रयोगवादी कवि हुए उनका जो मुख्य तथ्य था वो था नई राशि, नई राहों का अन्वेषण करना। क्या करना साथियों, नई राहों का अन्वेषण करना। और कहा जाता है कि अस्तित्ववाद ने प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया था। तो कभी-कभी ये प्रश्न पूछा जाता है कि प्रयोगवाद को सर्वाधिक किसने प्रभावित किया था, क्योंकि प्रयोगवाद ये हो गया। अच्छा, समय भले दोनों के लिए लेकिन अंतर है, प्रयोगवाद एवं नई कविता, यानी कविता, नई कविता भी अलग है। नई कविता के प्रवर्तक आपसे प्रश्न पूछा जाता है। आप सभी से मेरा प्रश्न है, नई कविता का प्रवर्तक कौन है या नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ, आप जल्दी से बच्चे कमेंट करके बताइए, फिर हम अभी चीज़ों को एक्सप्लेन कर दें। देखिए थोड़ा सा समय पर जानिए, पुनर्जागरण काल को भारतेंदु काल के नाम से जाना जाता है। पुनर्जागरण काल को भारतेंदु, बहुत आराम से एक एक पॉइंट को अच्छे से क्लियर करेंगे, बहुत कम समय लेते हुए साथियों चीज़ों को जो है लगाने का पता बताने का प्रयास करेंगे। देखिए पुनर्जागरण काल, चलिए आप लोगों में से बहुत सारे लोग कमेंट किए होंगे, जवाब दिए होंगे तो अच्छी बात है, नहीं भी दिया होगा तो कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ तो देखिए साथियों, पुनर्जागरण काल जिसको कि भारतेंदु काल के नाम से जा, जाना जाता है। अब भारतेंदु काल कहा जा रहा है तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम आना स्वाभाविक सी प्रक्रिया है। आप सभी को पता है कि लगभग 9 सितंबर 1850 से 7 जनवरी 1885, बहुत कम उम्र में ही भारतेंदु हरिश्चंद्र वीरगति को, वीरगति को नहीं कह सकते, अपनी इस पार्थिव शरीर को यहीं पर छोड़कर चले गए। 1850 से उन्नीस सौ तो देखिए उन्नीस अठारह सौ पचासी, तो देखिए पुनर्जागरण काल जिसको भारतेंदु काल के नाम से जाना जाता है, अठारह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ ईस्वी। समय पूछेगा कब से कब, अठारह सौ सत्तावन सौ, अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी। ये हम बात कर रहे हैं आपसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार काल विभाजन। अब देखिए, अब बहुत सारे विद्वान हुए, अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अगर हम बातें करेंगे तो अलग-अलग बातें आपको देखने को मिलता है। अधिकांशतः विद्वानों में मतभेद है, कुछ विद्वान समय कुछ बताते हैं, कुछ विद्वान कुछ बताते हैं, फिर भी जो एक प्रमाणिक समय है वह पुनर्जागरण काल का है, अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी। जागरण सुधार काल जिसको कि द्विवेदी काल के नाम से जाना जाता है, तो द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर पड़ा? साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी और हजारी प्रसाद द्विवेदी को लेकर के बच्चे कंफ्यूज रहते हो। तो जागरण सुधार काल का जो नाम पड़ा था साथियों, आज के बाद कंफ्यूज मत होइएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी के ही नाम पर द्विवेदी काल नाम पड़ा या जागरण सुधार काल का नाम द्विवेदी काल पड़ा 1900 से 1918 ईस्वी। और इसके बाद बात आती है छायावाद युग या स्वच्छंदतावाद काल की। अब देखिए द्विवेदी युग के अगर थोड़ी सी मैं चर्चा कर दूं, द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों में मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, श्रीधर पाठक, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, राम नरेश त्रिपाठी, नाथूराम शर्मा, शंकर सत्यनारायण, कविरत्न गोपाल शरण आदि का नाम आता है। और महावीर प्रसाद द्विवेदी की साहित्यिक सेवा को देखते हुए 1931 में काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने इन्हें आचार्य की उपाधि भी दी। यानी द्विवेदी काल में जो महावीर प्रसाद द्विवेदी की बात कर रहे हैं, इनको उपाधि जो दी गई थी कब मिली थी? 1931, 1931 में। किसने दिया था? काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने। किसकी उपाधि दी थी? तो आचार्य की उपाधि भी दी थी। बहुत सारे हम प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जब हम वहाँ पर आपको पढ़ाएंगे, क्योंकि थोड़े से आपको चर्चा के साथ कनेक्ट करने का प्रयास करें, छुट्टी भी खराब ना जाए, कुछ ना कुछ आप जानते रहें। छायावाद युग जिसको कि स्वच्छंदतावाद काल भी कहा जाता है। प्रश्न आया आ, कई मर्तबे पूछा कि छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस आलोचक ने किया। अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। साथियों आपको बताना चाहूँगा कि छायावाद का जो समय है 1918 से 1936 ईस्वी। छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मुकुटधर पांडे ने किया। छायावाद को प्रसिद्ध करने में पंडित मुकुटधर पांडे के श्री शारदा पत्रिका में प्रकाशित लेखमाला की अहम भूमिका रही। पंडित मुकुटधर पांडे की सरस्वती में प्रकाशित कविता कुकुरी के प्रति को प्रथम छायावती कवि कविता माना गया है। किसको माना गया है? तो कुकुरी के प्रति, कुकुरी के प्रति को प्रथम छायावादी कविता माना गया है एवं समस्त हिंदी साहित्य जगत ने इसे स्वीकार भी किया है। इसमें छायावाद के सभी तत्व समाहित थे। 1916 में इनके पहले कविता संग्रह पूजा के फूल का प्रकाशन हुआ। इसकी प्रमुख कृतियां भी अगर आपसे बात करें, जैसे शैलबाला 1916 ईस्वी, लक्ष्मा 1917, परिश्रम 1917, हृदय दान 1918, मामा 1918। अब प्रश्न बनता है कि छायावाद शब्द का प्रयोग किसने सर्वप्रथम किया, तो मुकुटधर पांडे का नाम बताएंगे। लेकिन प्रश्न ऐसा ना बन करके आपसे जैसे कहे कि छायावादी युग का प्रवर्तक किसे माना जाता है, तब बदल जाएगा साथियों। छायावाद के प्रवर्तक के संबंध में आप देखेंगे तो विद्वानों में काफी विवाद है। डॉक्टर गंगा प्रसाद पांडे निराला की जूही की कली 1916 के साथ इस युग के प्रवर्तक महाप्राण निराला को मानते हैं। तो देखिए आपसे प्रश्न बनता है किसके अनुसार बात करेगा, गंगा प्रसाद पांडे के अनुसार जूही की कली 1916 के आधार पर जो है निराला को मानते हैं। छायावाद का काल जो है 1918 से 1936 आप देख ही रहे हैं। इस आधार पर अधिकतर विद्वानों ने प्रसाद की झरना जो आई 1918 में इस युग की शुरुआत मानते हैं। क्योंकि इस युग में प्रसाद का आगमन पहले हुआ और छायावाद को भी यहीं से शुरुआत माना जाता है। अतः ज़्यादातर जो विद्वानों में मतभेद है उसके अनुसार उस चीज़ों को बंद करते हुए जो एक साक्ष्य निकल के आता है, जो प्रामाणिकता है, जो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि छायावाद युग के प्रवर्तक किसे हैं तो आप जयशंकर प्रसाद का नाम बताएंगे। लेकिन बात करेगा डॉक्टर गंगा प्रसाद पांडे के अनुसार तो निराला की जूही की कली के आधार पर निराला जी को मान लिया जाएगा। समझ में आएगा नहीं? अब आपसे जैसे प्रश्न पूछे छायावाद की पहली रचना कौन सी है, तो छायावाद की पहली रचना जयशंकर प्रसाद को क्योंकि प्रवर्तक माना जा रहा है तो वही पहली रचना हो जाएगी झरना 1918 ईस्वी के आधार पर माना जाएगा। यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी साथियों। बहुत अच्छे से प्रश्न यहाँ पर बनते हैं आपकी परीक्षाओं में। आधुनिक काल, चाहे आप काव्यखंड की बात करिए चाहे गद्यखंड की बात करिए, गद्यखंड तो बहुत कंफ्यूज करता है, लेकिन काव्यखंड भी उसी तरीके से यदि आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो यकीनन आप मानिए कि बहुत अच्छा आप रिस्पॉन्स करते हैं। प्रगतिवादी काव्य धारा की बात करते हैं 1936 से लेकर के 1943 ईस्वी का जो समय रहा, कई मर्तबे सीधे आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि प्रगतिवादी काव्य सृष्टि क्या है, तो वर्ग चेतना प्रधान है। हमने द्वंद्वात्मक पे आपसे चर्चा कर दिया। प्रगतिवादी का आधार आपसे कई मर्तबे पूछा गया है, तो यहाँ से आप प्रश्नों को निकाल के चले जाएंगे। या प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान रहा है, तो इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, चाहे छायावादी, रोमानियत एवं पलायनवादी प्रकृति की बात कर लीजिए, या फिर प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना की बात करिए, मार्क्सवादी प्रभाव की बात करिए, तो इसमें बहुत सारे लोगों का नाम आ जाता है। इसलिए प्रगतिवाद में आप जो है, जब बात प्रगतिवादी काव्यधारा की की जाती है तो यहाँ एक प्रश्न निकल के आता है, हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्यधारा में देखने को मिलता है उस धारा को प्रगतिवाद कहते हैं। तो बस आप ऐसे ही जान जाइए, हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्यधारा में देखने को मिलती है उस धारा को प्रगतिवाद धारा के नाम से जाना जाता है। सन 1935 से आगे के कुछ वर्ग प्रगतिवाद युग के वर्ग हैं। प्रगतिवाद मार्क्सवादी दर्शन के आधार पर चलता है, जिसमें वर्ग चेतना की प्रधानता है। ऐसा समझना चाहिए कि राजनीति में जो मार्क्सवाद है, काव्य में वही प्रगतिवादी, अगर बात करें प्रगतिवाद की तो प्रगतिवाद मार्क्सवाद का साहित्यिक संस्करण ही माना जाता है। तो बहुत सारे प्रश्न यहाँ से भी निकल के आते हैं, प्रगतिवाद से भी आप आराम से प्रश्न जवाब ले लेंगे। तो 1936 से 1943 ईस्वी का जो समय है वह आपका प्रगतिवाद का हो जाएगा। अच्छा, प्रयोगवाद एवं नई कविता अब है तो अलग अलग, क्योंकि समय एक माना गया। अगर हम प्रयोगवाद एवं नई कविता का समय देखें तो 1943 से आगे का जो समय है वह प्रयोगवाद एवं नई कविता की आती है। प्रयोगवाद में प्रश्न आपका पूछा जाता है, आगे का नाम तो आएगा ही आएगा। प्रयोगवाद को सर्वाधिक किसने प्रभावित किया? अस्तित्ववाद। यहाँ पर एक वाद का नाम आता है, अस्तित्ववाद ने प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया। प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है वरन वह साधन है। यह कथन किस वाद से संबंधित है? तो यह कथन प्रयोगवाद में ही निकल के आता है। अच्छा, प्रयोगवाद की जन्मदाती पत्रिका का प्रश्न आता है। मैं भी लास्ट में एक प्रश्न भी आप लोगों से पूछूंगा। जैसे आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है, प्रयोगवाद की जन्मदाती पत्रिका कौन सी है? तो प्रयोगवाद की जन्मदाती पत्रिका में प्रतीक पत्रिका का नाम आता है। कौन सी पत्रिका साथियों? प्रतीक पत्रिका के प्रकाशन की बात आती है। अच्छा, इसी में आप देखेंगे प्रयोगवाद में ही तार सप्तक की बात आती है। तार सप्तक, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक का संपादन किसने किया? तो इसी में आपका तार सप्तक बहुत महत्वपूर्ण आ जाता है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक 1943 यानी 1943 ईस्वी में ही इसका प्रकाशन हुआ। आगे चलकर अज्ञेय ने क्रमशः दूसरा सप्तक, अच्छा प्रश्न पूछा जाए प्रथम पहला सप्तक कब? 1943, पहला सप्तक 1943, दूसरा सप्तक कब हुआ भैया? 1951, और तीसरे सप्तक की जब बात आती है तो बात आती है 1959, उन्नीस सौ उनसठ। तो पहला सप्तक, पहला सप्तक नहीं लिखा जाता, वहाँ केवल सप्तक की बात आती है, तार सप्तक लिखता है। तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? 1943 में। दूसरा तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? 1951 ईस्वी में। तीसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में संपादित हुआ। इन तीनों सप्तकों में सात सात कवियों की रचनाएं मिलती हैं। कितने कितनी कवियों की? सात सात कवियों की रचनाएं मिलती हैं। आपसे इसी को क्या कर सकता है, अलग अलग तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन से तार सप्तक में कौन है, या पहला तार सप्तक दूसरा तार सप्तक, तीसरा तार सप्तक कब प्रकाशित हुआ। तो तार सप्तक से रिलेटेड प्रश्न आएगा जब हम बात आपसे करेंगे प्रयोगवाद की। प्रयोगवाद की बात करेंगे तो वहां पर हम आपसे बहुत अच्छे तरीके से इस पर डिटेल में चर्चा करेंगे साथियों, एकदम एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे, ठीक है। अच्छा, इसी के साथ आती है बात नई कविता की। किसकी बात आती है? नई कविता। अब आपसे प्रश्न बहुत बार ये पूछा जाता है कि नई कविता के प्रवर्तक, नई कविता भारतीय स्वतंत्रता के बाद लिखी गई उन कविताओं को कहा गया जिसमें परंपरागत कविता से आगे नए भावबोध की अभिव्यक्ति के साथ ही नए मूल्यों और नए शिल्प विधान का अन्वेषण किया गया। यह भी कहा जा सकता है कि प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई वह नई कविता है। नई कविता के प्रवर्तक भी किसका नाम आ जाएगा साथियों? अज्ञेय का। अक्सर बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। तो प्रयोगवाद एवं नई कविता दोनों के अगर प्रवर्तक की बात करेंगे तो आप अज्ञेय जी को पूरा का पूरा श्रेय दे सकते हैं। अच्छा, प्रश्न बनता है नई कविता का प्रकाशन या नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? तो बताना चाहूँगा साथियों 1954, 1954 ईस्वी में नई कविता पत्रिका का प्रकाशन प्रयागराज से हुआ। और 1947 की अगर बात करें, थोड़ा सा पीछे चलें, 1947 में जब अज्ञेय ने प्रतीक का प्रकाशन आरंभ किया था। अभी मैंने इसके पहले बताया ना कि पहली पत्रिका कौन सी आई, प्रतीक। प्रतीक का प्रकाशन 1947 में जब अज्ञेय ने प्रकाशन आरंभ किया तब मुक्तिबोध की प्रसिद्ध कविता कौन सी कविता थी? मुझे पुकारती हुई पुकार प्रकाशित हुई। तो यह भी प्रश्न वहीं से आपका प्रश्न पूछा जाता है। अच्छा, नई कविता में जो बात आती है नई कविता की प्रयोगवाद एवं नई कविता, खासतौर से हम नई कविता की विशेषताओं की अगर बात करें तो इसके अंतर्गत बौद्धिकता का प्राधान्य, यथार्थवाद का अति आग्रह, कुंठा, निराशा, संदेह की अभिव्यक्ति। साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आप आधुनिक काल पढ़ रहे हैं, आधुनिक काल काव्यखंड, अक्सर मैं बच्चों को देखता हूँ, एक बच्चे डरते रहते हैं, उनको कहते हैं आदिकाल आसान है, भक्ति काल आसान है, रीति काल आसान है, लेकिन जब बात आधुनिक काल की आती है तो बच्चा सबसे ज़्यादा डरा रहता है, बच्चा सबसे ज़्यादा सहमा रहता है। उसका कारण कभी आपने सोचा है क्या? क्या आपने वो कारण जानने का प्रयास किया, आखिर ऐसा क्यों होता है कि आपको डर लगता है? मैं आपको बताना चाहूँगा साथियों, इसलिए आपको डर लगता है, आपको लगता है यार हमको बहुत रटना पड़ जाएगा, इसमें बहुत रटने वाली चीज़ें हैं, इसलिए आपको डर लगता है। लेकिन मैं आपको डंके की चोट पे बता रहा हूँ साथियों, पूरे साहित्य में, पूरे साहित्य के चारों खंडों की अगर बात करें हम, आधुनिक काल, भक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल, आधुनिक काल में भी काव्य खंड और गद्य खंड, हम इन सब पर अगर आपसे चर्चा करें तो आपको हम पूरे के पूरे जोश और होश के साथ आपको बताना चाहेंगे साथियों।
कि सबसे आसान जो टॉपिक लगेगा, जो सबसे आसान आपका साहित्य लगेगा, वह आधुनिक काल ही लगेगा। चाहे आप काव्यखंड की बात कर लीजिएगा, चाहे आप गद्यखंड की बात कर लीजिएगा, लेकिन तभी जब आप समय दोगे, समय दोगे साथियों, इससे बच्चा डर जाता है, पढ़ना नहीं चाहता, इसलिए लगता है कि कठिन है, लेकिन बहुत आसान है। तो चलिए एक पॉइंट आपका क्लियर किया। पुनर्जागरण काल, भारतेंदु काल अठारह सौ सत्तावन से 1900 ईस्वी, जागरण सुधार काल 1900 से 1918 ईस्वी, छायावाद युग या स्वच्छंदतावाद काल 1918 से 1936 ईस्वी, प्रगतिवादी काव्यधारा 1936 से 1943 ईस्वी, प्रयोगवाद एवं नई कविता 1943 से अब तक। तो हमने आशा किया कि बहुत सारे पॉइंट्स आपको क्लियर होंगे। यहाँ तक क्लियर है साथियों? कुछ ना कुछ बातें आप एब्जॉर्ब कर रहे हैं। मैंने, मुझे लगा कि कुछ ना कुछ आपको कराते रहें, ऐसा ना हो कि आपको लगे कि काफ़ी दिन से क्लासेस नहीं हो रही है और चीज़ें ठप हो जाएं। आइए थोड़ी सी चर्चा करते हैं। 19वीं शताब्दी के मध्य में ब्रिटिश शासन की स्थापना के साथ भारत में वर्तमान युग का आविर्भाव हुआ। अब देखो समय पूछा जा सकता है कब से वर्तमान युग का आविर्भाव हुआ, 19वीं शताब्दी। पाश्चात्य संस्कृति, साहित्य एवं विचारों के संपर्क और उनके साथ संघर्ष से चेतना की एक नई लहर दौड़ी, जिसे पुनर्जागरण काल कहते हैं। प्रतीकात्मक रूप से सन 1850 हिंदी साहित्य के आधुनिक काल की आरंभिक तिथि मानी जाती है। यह तिथि आधुनिक साहित्य के महान प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र की जन्म तिथि भी है। अधिकांश विद्वानों ने इस काल को आधुनिक काल नाम से भी अभिहित किया है। हिंदी साहित्य के हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को स्वातंत्र्य काल, स्वातंत्र्य काल, देखिए बहुत आराम से समझिएगा, आधुनिक काल को किन किन नामों से और जाना जाता है, प्रश्न कभी कभी पूछा जाता है। आधुनिक काल को स्वातंत्र्य काल या गद्य काल से अभिहित किया जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल को गद्य काल कहकर पुकारा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, आधुनिक काल में गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान साहित्यिक घटना है। इस दृष्टि से इस काल को गद्य काल भी कहा जाता है या कहा जा सकता है। बात यहाँ तक क्लियर है साथियों। आइए थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जगन्नाथ दास रत्नाकर की बात कर लेते हैं। किसकी बात करेंगे? जगन्नाथ दास रत्नाकर की। तो देखिए ब्रज भाषा के आधुनिक कालीन प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से बना है, इसलिए ब्रज भाषा के आधुनिक कालीन प्रसिद्ध कवि जगन्नाथ दास रत्नाकर हैं। तो आपसे प्रश्न पूछा जाता है ब्रज भाषा के आधुनिक कालीन प्रसिद्ध कवि या पहले कवि कौन है? जगन्नाथ दास रत्नाकर। जगन्नाथ दास रत्नाकर का पूरा नाम आपसे पूछा जा सकता है। रत्नाकर का कहेगा कि पूरा नाम क्या है, तो आप बताएंगे जगन्नाथ दास रत्नाकर। इन्हें ब्रज भाषा काव्य की अंतिम प्रौढ़ कवि भी माना जाता है। तो आपसे यहाँ भी प्रश्न बनता है कि ब्रज भाषा काव्य की अंतिम प्रौढ़ कवि किसे माना जाता है, तो आप बताएंगे कौन, किसको माना जाता है साथियों, तो आप कहेंगे ब्रज भाषा के पहले या आधुनिक काल के प्रसिद्ध कवि जगन्नाथ को ही पहला कवि माना जाता है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। बहुत आराम से देखिए साथियों, मैं प्रयास कर रहा हूँ कि आपको दूर रख के भी थोड़ा बहुत आपको ऐसा ना हो कि आप एकदम शांत होकर के बैठ जाएं, थोड़ा सा आप चलते रहें। इनके प्रसिद्ध काव्य, अब इनके प्रसिद्ध काव्यों में नाम आता है हिंडोला, हरिश्चंद्र, गंगा अवतरण, उद्धव शतक, कलकाशी समस्या पूर्ति, जयप्रकाश सर्वस्व घनाक्षरी नियम, गंगा विष्णु लहरी, रत्नाष्टक, वीराष्टक, प्रकीर्ण पदावली आदि हैं। इनका जन्म अठारह ईस्वी में वाराणसी में, कहाँ हुआ था? जगन्नाथ दास रत्नाकर का जन्म अठारह ईस्वी वाराणसी में। तथा मृत्यु की बात अगर करेंगे, अब देखिए इनकी मृत्यु की बात करेंगे, दूसरे पेज पर चलते हैं साथियों। देखिए मैं फ़ोटो खींच करके उसके बाद जो है फिर जो है प्रयास किया हूँ कि कुछ ना कुछ आपको करा सकूँ, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर देखिए। चलिए अठारह में जन्म हुआ और 1932 में हरिद्वार में इनकी मृत्यु हो गई। बिहारी इनके सर्वाधिक प्रिय कवि थे। उद्धव शतक 1929, अब देखिए इनका एक प्रसिद्ध ग्रंथ है उद्धव शतक उन्नीस सौ उनतीस, ब्रजभाषा में लिखी गई। यह काव्य का एक ऐसा अनूठा ग्रंथ है जो एक ओर तो अपने में प्रबंध ग्रंथ प्रतीत होता है और दूसरी ओर मुक्तक, एक और प्रबंध और दूसरी ओर मुक्तक। रामप्रसाद मिश्रा ने अपनी पुस्तक खड़ी बोली कविता में विरह वर्णन में लिखा है कि उद्धव शतक में 118 छंद है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि उद्धव शतक में कितने छंद हैं? 118 छंद है। कैसा छंद है? तो यह विरह वर्णन, किसका वर्णन हुआ है? विरह वर्णन हुआ हुआ है। यह भ्रमर गीत परंपरा का काव्य है। गोपी उद्धव संवाद इसका वर्ण विषय है। कौन सा विषय है? गोपी उद्धव संवाद इसका वर्ण विषय है। उद्धव शतक एक तरह से विरह काव्य है, किंतु विरह की तीव्रा तीव्रानुभूति के साथ गोपियों का उत्कट प्रेम भी इसमें पूर्ण रूप से अभिव्यक्त हुआ है। इसे कुछ समीक्षक श्रृंगार काव्य भी मानते हैं। ठीक है, क्या मानते हैं? श्रृंगार काव्य। रत्नाकर ने श्रृंगार और वीर दोनों रसों की रचनाएं की है। उन्होंने अंग्रेजी कवि पोप के एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में, किसमें अनुवाद किया है? एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंदों में समालोचना दर्श नाम से अनुवाद किया है। तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि अनुवाद किसने किस नाम से किया है? एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंदों में समालोचना दर्श से अनुवाद, किस छंद में? रोला छंद में अनुवाद किया, ये ध्यान दीजिए, मेन ये है पॉइंट। फारसी और संस्कृत के ज्ञाता, प्राचीन साहित्य के मर्मज्ञ विद्वान तथा उच्च कोटि के कवि रत्नाकर को गंगावतरण पर हिंदुस्तानी एकेडमी प्रयाग ने पुरस्कार प्रदान किया। सन 1930 में रत्नाकर जी कलकत्ता के हिंदी साहित्य सम्मेलन के सभापति हुए। गंगावतरण काव्य रोला छंद में लिखा गया है, किंतु इनका प्रिय छंद कवित्त है। क्या है साथियों? प्रिय छंद कवित्त है। लिखा किसमें गया है? वह रोला छंद में लिखा गया है, रोला छंद में लिखा गया है, लेकिन इनका प्रिय छंद जो है वह कवित्त है। उद्धव शतक की भावोत्कर्ष पंक्ति जो कि आप देख रहे हैं पुनरुक्ति, नामक दोष को लिए जा रही है। हमको लिख्यो है कहाँ, हमको लिख्यो है कहाँ, हमको लिख्यो है कहाँ, कहन सब लगी। तो ये है। आइए अब हम एक पॉइंट पर चर्चा केवल कर देते हैं साथियों, आपसे बात कर रहे हैं आधुनिक काल। आधुनिक काल में पहले कालखंड की बात कर रहे हैं हम, भारतेंदु युग की, भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। जन्म 9 सितंबर 1850 को काशी में हुआ था और इनकी मृत्यु 7 जनवरी 1885 को हुई। पिता का नाम गोपाल चंद था। यह गिरधर दास उपनाम से कविताएं लिखा करते थे या रचनाएं लिखते थे। इनकी उपाधि जो है आधुनिक हिंदी साहित्य का पितामह इनको कहा जाता है। कवि, व्यंग्यकार, नाटककार, पत्रकार, संपादक, गद्यकार, कुशल वक्ता और समाज सेवक ये थे। यानी एक ही व्यक्ति के साथ आप देख रहे हैं कितने सारे नाम जुड़कर आ रहे हैं। एक ही व्यक्ति में आप देख रहे हैं कि वह कवि भी है, वह आप देख रहे हैं लेखक भी है, वह आप देख रहे हैं गद्यकार भी है। तो ऐसे बहुत जो है बिरले लोग ही दिखते हैं आप लोगों को कि जो निबंधकार भी हो, काव्यकार भी हो, व्यंग्यकार भी हो। आइए बात कर लेते हैं भारतेंदु युग के बारे में थोड़ी सी। तो देखिए, भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल भी कहते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भारतेंदु हरिश्चंद्र 1850 से 85 ईस्वी के रचना काल को दृष्टि में रखकर सम्मत 1925 से 1950 की अवधि को नई धारा अथवा प्रथम उत्थान की संज्ञा दी। इस काल को भारतेंदु हरिश्चंद्र तथा उनके सहयोगी लेखकों के कृतित्व से समृद्ध माना जाता है। भारतेंदु कालीन प्रमुख कवियों की अगर बात करें तो इसमें प्रमुख कवियों में जिसका नाम आता है, जिन पर हम बहुत विधिवत चर्चा करेंगे। ये सब कुछ साथियों मैं आपको पढ़ाऊंगा बोर्ड पर, क्योंकि मैं पुनः बता दूं मैं अभी स्टूडियो से बाहर हूं, तो मुझे लगा कि मैं कितना आपको दे सकता हूं, तो जितना हमको लगा कि आपको आपके लिए थोड़ा बहुत कर सकते हैं। ये प्रयास मेरा कैसा है इसको भी ज़रूर आप बताइएगा। इस छुट्टी के दिनों में थोड़ा सा आपको गुनगुनाते रहने के लिए, आपको बनाए रखने के लिए, कहीं आप भूल ना जाएं पढ़ना, इसलिए मैंने थोड़ा सा प्रयास किया है। यह प्रयास आपको कैसा लगा इस पर भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए, भारतेंदुकालीन प्रमुख कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, प्रताप नारायण मिश्र, जगमोहन सिंह, अंबिका दत्त व्यास, राधा कृष्ण दास इत्यादि ये भारतेंदु कालीन प्रमुख कवि हैं। भारतेंदु युग के प्रमुख निबंधकार पर चर्चा करें, आपसे प्रश्न पूछा जाता है भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, राधाचरण गोस्वामी, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, लाला श्रीनिवास दास, जगमोहन सिंह आदि ये सभी आ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनकी रचनाएं आती हैं। जगमोहन दास की रचना आती है साथियों बहुत अच्छे से। लाला श्रीनिवास दास को आप तो जान ही रहे हैं, पढ़ेंगे ही एक एक को। आइए भारतेंदु युग के नाटककार पर चर्चा करें तो भारतेंदु युग के लेखकों में बालकृष्ण भट्ट प्रताप नारायण मिश्र, राधाचरण गोस्वामी, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, लाला श्रीनिवास दास, बाबू देवकी नंदन खत्री और किशोरी लाल गोस्वामी आदि उल्लेखनीय हैं। हिंदी, उर्दू, संस्कृत, फारसी और अंग्रेजी आदि भाषाओं पर समान अधिकार रखने वाले लाला श्रीनिवास को आधुनिक ढंग का पहला उपन्यास परीक्षा गुरु लिखने का गौरव प्राप्त होता है। श्रीनिवास जी के प्रमुख नाटक जैसे आप देखेंगे प्रहलाद चरित्र, उसके बाद आता है तप्ता संवरण, रणधीर प्रेम मोहिनी तथा संयोगिता स्वयंवर आदि इनकी जो है नाटक विधाएं हैं। यहाँ तक आशा करता हूँ कि साथियों आपने बहुत अच्छे से समझ लिया। आइए थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे क्योंकि भारतेंदु युग की बात कर रहे हैं और भारतेंदु हरिश्चंद्र से लगे हुए प्रश्न कैसे बनते हैं उन पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। पहला पॉइंट आपको दिख रहा है, काशी की नाट्य संस्था, कौन सी नाट्य संस्था? नेशनल थिएटर की मंडली ने अंधेर नगरी नाटक का मंचन 1881 ईस्वी में किया। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इस संस्था के संरक्षक थे। क्या थे? इस संस्था के संरक्षक थे। उन्होंने अभिनय में हिस्सा भी लिया है। तो आपसे प्रश्न यह भी पूछा जा सकता है किसमें अभिनय में हिस्सा लिया? इसी नाटक में, इसी नाटक के मंचन में जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है अभिनय में संस्था में एक तरीके से मंचन भी किया था। नवजागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो नवजागरण का अग्रदूत भारतेंदु हरिश्चंद्र को नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है। भारतीय नवजागरण के अग्रदूत के रूप में प्रसिद्ध भारतेंदु हरिश्चंद्र ने देश की गरीबी, पराधीनता, शासकों के अमानवीय शोषण के चित्रण को ही अपने साहित्य का लक्ष्य बनाया। वे आधुनिक हिंदी के पितामह कहे जाते हैं। तो आपसे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से भी पूछा जा सकता है, आधुनिक हिंदी के पितामह किसे कहा जाता है या किसे कहा जाता है? तो इन्हीं को आधुनिक हिंदी का पितामह भी कहा जाता है। अगले पॉइंट पर आइए। भारतेंदु हिंदी में आधुनिकता के पहले रचनाकार थे। उन्होंने वैष्णव उन्होंने वैष्णव भक्ति के प्रचार के लिए तदीय समाज की स्थापना की। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है तदीय समाज का संबंध किससे है या तदीय समाज की स्थापना किसने की? तदीय समाज की स्थापना भारतेंदु हरिश्चंद्र ने क्यों की? तो बहुत सारे प्रश्न पूछ, अच्छा ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि आधुनिक हिंदी के पहले रचनाकार कौन हैं? तो आधुनिक हिंदी में आधुनिकता के पहले रचनाकार में भारतेंदु हरिश्चंद्र का ही नाम आता है। इन्होंने तदीय समाज की स्थापना वैष्णव भक्ति के प्रचार के लिए किया। अगला पॉइंट आता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का मूल नाम हरिश्चंद्र था। मूल नाम क्या था इनका? हरिश्चंद्र था। उनकी लोकप्रियता से प्रभावित होकर काशी के विद्वानों ने सन 1880 में उन्हें भारतेंदु की उपाधि दी। यानी उनका मूल नाम हरिश्चंद्र था, लेकिन उनके आगे जो हम पढ़ते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, तो भारतेंदु उनकी क्या है? उपाधि है। कौन दिया था? काशी के विद्वानों ने। कब दिया? 1880 ईस्वी में। अगले पॉइंट पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं साथियों। हिंदी साहित्य में आधुनिक काल का प्रारंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र से माना जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि हिंदी साहित्य में आधुनिक काल का प्रारंभ किससे माना जाता है? हरिश्चंद्र से ही माना जाता है। हिंदी में नाटकों का प्रारंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र से माना जाता है। देखिए, आधुनिक काल का प्रारंभ भी हरिश्चंद्र से माना जाता है, जबकि नाटकों की अगर बात करता है तो नाटकों का भी प्रारंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र से ही माना जाता है। भारतेंदु के नाटक लिखने की शुरुआत बांग्ला के विद्या सुंदर अठारह सौ सड़सठ नाटक के अनुवाद से होती है। यानी बांग्ला में एक नाटक था विद्या सुंदर अठारह सौ सड़सठ में जो प्रकाशित थी, उसी का इन्होंने अनुवाद करके जो है नाटक लिखने की जो परिपाटी हमारे हिंदी साहित्य में आती है उसका भी इन्होंने चलन प्रारंभ किया। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सन अठारह सौ अड़सठ में कवि वचन सुधा नामक पत्रिका निकाली। अब देखिए, कवि वचन सुधा का कहीं कहीं पर आप समय देखते हैं अठारह सौ सत्तानवे देते हैं, किस आधार पर देते हैं भगवान जाने, क्योंकि भैया ये अठारह सौ पचासी में इनका देहांत हो गया सात जनवरी को, तो अठारह सौ सत्तानवे में कहाँ चले गए जो अगर देते हैं, कई लोग इस पर विवाद करते हैं, तो मैं उनको बताना चाहूँगा। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सन अठारह सौ अड़सठ में कवि वचन सुधा नामक पत्रिका निकाली। अठारह सौ छिहत्तर में हरिश्चंद्र मैगजीन और फिर बाल बोधनी नामक पत्रिकाएं इन्होंने निकाली। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नवंबर अठारह सौ चौरासी में बलिया के, बलिया में एक व्याख्यान, बहुत इंपॉर्टेंट है, बलिया में एक व्याख्यान दिया था जिसे बलिया व्याख्यान या बलिया का भाषण के नाम से जाना जाता है। यही भारत वर्षोन्नत कैसे हो सकती है शीर्षक से हरिश्चंद्र चंद्रिका में दिसंबर अठारह सौ चौरासी में प्रकाशित हुआ। इनका एक निबंध आपने सुना होगा, भारत वर्षोन्नत कैसे हो सकती, तो वही है जो भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती आप पढ़ते हो, इन्हीं का ही जो है निबंध संग्रह है। वही बलिया वाला जो भाषण था उसी बलिया वाले भाषण को ही वहाँ पर भी पिरोया गया है। आशा करता हूँ कि बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आइए अगले पॉइंट पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। भारतेंदु युग के कवियों में केवल भारतेंदु हरिश्चंद्र पुष्टि मार्ग में दीक्षित तथा कृष्ण भक्त थे। अब देखिए, कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कृष्ण भक्त में भारतेंदु युग की बात करता है, तो भारतेंदु युग के केवल और केवल एक कवि का नाम आता है भारतेंदु हरिश्चंद्र, जो कि पुष्टि मार्ग में दीक्षित और कृष्ण भक्त में नाम आता है। अगले पॉइंट पर बात करेंगे, शीतला प्रसाद त्रिपाठी के द्वारा रचित जानकी मंगल, जो कि अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में नाटक में भारतेंदु जी ने, अभी मैंने वही आगे स्टार्टिंग में चर्चा करना, स्वयं अभिनय किया। इसकी विषय वस्तु रामचरितमानस पर आधारित आधा आधारित रामकथा ही है, किंतु ब्रज भाषा के स्थान पर खड़ी बोली के प्रयोग तथा सभी प्रकार के आवश्यक रंग निर्देश के कारण यह नाटक भारतेंदु द्वारा प्रवर्तित साहित्यिक नाटकों की परंपरा से जुड़ा हुआ माना जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने स्वयं किस नाटक में अभिनय किया है, तो जानकी मंगल में। किसकी रचना है? शीतला प्रसाद त्रिपाठी की। कब प्रकाशित हुई थी? अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। आइए अगले पॉइंट पर चर्चा कर लेते हैं।
देखिए, बहुत आराम से पॉइंट पर चर्चा करिए साथियों। भारतेंदु बाबू, कहीं कहीं पर इनका नाम बाबू भी जोड़ देते हैं। भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के मुकुटमणि हैं। भारतेंदु की विजयिनी विजय वैजयंती, प्रेम घन की आनंद अरुणोदय, प्रताप नारायण मिश्र की महापर्व और न्याय सम्मत राधा कृष्ण दास की भारत बारह मासा और विनय शीर्षक कविताएं देशभक्ति प्रेरणा से, यानी भारतेंदु युग की अगर एक तरीके से लिख लीजिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। भारतेंदु युग की जो कविताएं देशभक्ति प्रेरणा से युक्त हैं, यह भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान का गुणगान किया। बाकी तो आपको पता है कि प्रताप नारायण मिश्र की बात आती है यहाँ पर जब इस पर बहुत अच्छे से व्याख्यान कर की जाती है ना। आइए अगले पॉइंट पर चर्चा कर लेते हैं। हिंदी साहित्य को भारतेंदु की उपलब्धियां, भारतेंदु ने हिंदी साहित्य के लिए क्या उपलब्धियां की या क्या उपलब्धियां हैं हिंदी साहित्य में भारतेंदु हरिश्चंद्र की, अगर मैं उन पर चर्चा करूं, निसंदेह भारतेंदु जी युग प्रवर्तक और युगांतकारी सर्जक कलाकार हैं तथा आधुनिक हिंदी साहित्य में एक नई एवं स्वस्थ चेतना के केंद्र बिंदु एवं जन्मदाता हैं। हिंदी खड़ी बोली को परिष्कृत करने का श्रेय उन्हें ही दी जाती है। हिंदी उनके द्वारा नए चालों में ढली, सामान्य जनजीवन और उनकी समस्याओं से उसका सीधा संपर्क हुआ। शिल्प के क्षेत्र में उन्होंने नए नए प्रयोग किए। नाटकों के विकास में रंगमंच का निर्माण हुआ। निबंधों द्वारा युगीन समस्याओं का चित्रण हुआ। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के प्रारंभिक युग में संपूर्ण साहित्य क्षेत्र में उनका व्यक्तित्व सबसे अधिक प्रभावशाली था। उनके चारों ओर साहित्य का मंडल परिक्रमा कर रहा था, जिनकी प्रेरणा के केंद्रीय बिंदु भारतेंदु जी थे। उनके पदार्पण के साथ ही हिंदी का आधुनिक रूप, हिंदी का आधुनिक रूप निश्चित हुआ तथा उसके स्वतंत्र व्यक्तित्व की प्रतिष्ठा हुई। तो ये अगर आप बात करेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र के उपलब्धियों पर अगर साथियों चर्चा किया जाए तो बहुत सी उपलब्धियां कम पड़ जाएंगी, क्योंकि जिन्हों जितना कम समय में ये हिंदी साहित्य के लिए काम करके चले गए, शायद कोई बिरला ही आज के समय में होगा जो ऐसा काम कर पाएगा। आइए बात कर लेते हैं हिंदी गद्य के इतिहास पर, थोड़ी सी चर्चा करेंगे साथियों। हिंदी गद्य के इतिहास में भारतेंदु का योगदान क्या रहा, क्योंकि हम तो काव्यखंड पर चर्चा करें फिर भी थोड़ी सी चर्चा कर रहे हैं अगर, तो देखिए भारतेंदु युग को नव जागरण काल कहा जाता है। वस्तुतः सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक दृष्टि से यह युग नव जागरण का था। भारतीय संस्कृति के क्षेत्र में इस काल में नई जागृति आ रही थी। पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का प्रभाव भी भारत पर पड़ रहा था, जिससे समाज में एक नई चेतना परिव्याप्त थी। इसी काल में हिंदी साहित्य में भारतेंदु का उदय हुआ। भारतेंदु ने हिंदी साहित्य के विकास में महत्वपूर्ण कार्य किया। उन्होंने हिंदी के विकास, हिंदी के विकास के लिए कवि वचन सुधा अठारह सौ अड़सठ ईस्वी जैसी साहित्यिक पत्रिकाएं भी निकाली। उन्होंने निबंध, नाटक और कहानी के क्षेत्र में गद्य के प्रयोग पर बल भी दिया। इसके परिणाम स्वरूप अगर बात किया जाए तो इसके परिणाम स्वरूप ही आप देखते हैं कि भारतेंदु मंडल के अनेक रचनाकारों ने गद्य लेखन का प्रयास किया। भारतेंदु युग के गद्य लेखकों में बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, लाला श्रीनिवास दास, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन के नाम उल्लेखनीय हैं। भारतेंदु मंडल के गद्यकारों की संख्या वही अगर देखें तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन उसमें जो प्रमुख थे अगर उन पर चर्चा किया जाए तो आप देखेंगे पंडित बालकृष्ण भट्ट, पंडित प्रताप नारायण मिश्र, पंडित बद्री नारायण चौधरी, ठाकुर जगमोहन सिंह, श्रीनिवास दास, पंडित श्री राम भट्ट, राधाचरण गोस्वामी, राधा कृष्ण दास, किशोरी लाल गोस्वामी, केशव राम भट्ट, कार्तिक प्रसाद खत्री, अंबिका दत्त व्यास, गोविंद नारायण मिश्र, पंडित बाल मुकुंद गुप्त हैं। इसी बीच सन अठारह सौ तिरानवे में काशी में नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई, जिसका हिंदी साहित्य के विकास में एक सुव्यवस्थित कदम उठा। भारतेंदु ने अपने नाटकों और निबंधों में जिस गद्य शैली का प्रवर्तन किया था, उसका परिमार्जित स्वरूप आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में लक्षित। यानी जितना काम इन्होंने किया वही आगे चल करके क्या हो रहा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद जब आप देखेंगे द्विवेदी युग की बात कर, की जाएगी तो वहाँ पर ये चीज़ें देखी जाती हैं। आइए बहुत थोड़ी सी चर्चा करेंगे साथियों, बस पाँच मिनट और लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम, क्योंकि इतनी चर्चा कर चुके हैं तो इसी में हम जान लेने का प्रयास करते हैं भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्तियाँ। पुनः बता देना चाहूँगा, वे बच्चे जो SPSHUKLA EDUCATE संस्थान के साथ जुड़ना चाहते हैं या जो जुड़े हुए हैं उनको कोई दिक्कत नहीं। जो जुड़ना चाहते हैं आप चौरानवे पंद्रह आठ सौ छः सौ उनसठ, चौरानवे पंद्रह आठ सौ छः सौ उनसठ पर एंट्री लिख करके, एंट्री लिख करके, एंट्री हिंदी। साथियों बताना चाहूँगा एकदम सुपर अंदाज में आप हिंदी पढ़ेंगे। प्रयागराज की सर्वश्रेष्ठ टीम या सर्वश्रेष्ठ शिक्षक से ही नहीं, मैं आपको कह सकता हूं पूरी गारंटी के साथ आप उत्तर भारत के सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों में शुमार SPSHUKLA के साथ यदि आप हिंदी पढ़ना चाहते हैं, पढ़ना नहीं चाहते केवल सिलेक्शन चाहते हैं। साथियों बेवकूफ़ बनाने का कार्य तो बहुत लोगों ने किया है, कर रहे हैं, करते रहेंगे, लेकिन आपको कंटेंट पकड़ना है, आपको वह लक्ष्य पकड़ना है जिस लक्ष्य के साथ आपको सफलता प्राप्त होगी। तो साथियों मेरा एक नया बैच आने वाला है, क्योंकि मैं पुनः बता दूं मैं छुट्टी पर चल रहा हूं दस दिनों से, इसलिए मैंने सोचा कि इस माध्यम से ये मैंने लिख करके आपको पढ़ाने का प्रयास किया। आइए थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्तियों पर। काव्य प्रवृत्ति का मतलब इस युग के जो कवि हुए या इस युग की जो रचनाएं हुई उनकी क्या प्रवृत्तियां हैं, उनकी क्या विशेषताएं हैं। कभी-कभी आपसे ये प्रश्न यह भी पूछ लिया जाता है उनकी विशेषताओं से भी। इस युग में जहां एक और भारतीय नेताओं ने, सुधारकों ने विदेशियों के शोषण से उत्पन्न भूख, बेकारी और दरिद्रता एवं दासता को, जो कि सुरसा सुरसा की भांति मुंह फाड़े हुए सबको निगल जाना चाहती थी, मिटाने के लिए बीड़ा उठाया। और दूसरी ओर स्वनाम धन्य भारतेंदु जी ने रीतिकालीन विकृत श्रृंगार के बेमेल राग को, जो कि आज के जन जीवन के लिए असहा हो रहा था और जिसने साहित्य को जनजीवन से दूर राजमहलों की परिधि में सीमित कर दिया था, भुलाकर कविता व जनता का टूटा हुआ नाता तोड़ने का बीड़ा उठाया। उसी पर हम चर्चा करेंगे, उसी काल की कुछ प्रवृत्तियों पर चर्चा कर लेते हैं। आइए, जैसा कि आपको दिख रहा है, खड़ी बोली को ब्रज भाषा के समकक्ष लाना, तो इसी में, इसी परिपाटी में आपने देखा कि खड़ी बोली को ब्रज भाषा भाषा के समकक्ष लाया गया, नवीनता का समावेश हुआ, राष्ट्रीय चेतना का विकास हुआ, देश प्रेम, भाषा प्रेम तथा समाज सुधार की ओर प्रवृत्त हुआ, जनजीवन से संबंध, प्रकृति का आलंबन के रूप में प्रयोग, विभिन्न नवीन तत्वों का समावेश, अतीत गौरव की सुंदर झांकी, काव्य में ब्रजभाषा का प्रयोग, हास्य व्यंग एवं समस्या पूर्ति, प्राचीन छंदों का प्रयोग, कलात्मकता का अभाव, इस काल की रचनाओं की जो प्रमुख विशेषताएं थीं जिन पर हमने चर्चा की। बहुत डिटेल में चर्चा नहीं कर रहा हूं क्योंकि जब मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास में तो एक एक पॉइंट पर, इन्हीं पर विधिवत चर्चा होगी। केवल हम केवल आज समग्र रूप से थोड़ी सी जानकारी चर्चा आपके बीच में कर रहे हैं। तो देखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र के साहित्यिक अवदान हिंदी के उत्थान और विकास में निम्नलिखित योगदान भी रहा, जिसमें युगीन भावनाओं का वाहक, कविता में नवीन मोड़, खड़ी बोली के अग्रदूत, जन भावना का विकास, गद्य की विभिन्न शैलियों का विकास इन्हीं के युग में यानी भारतेंदु हरिश्चंद्र के साहित्यिक अवदान में ही देखने को मिलता है, जिस पर हम साथियों चर्चा करेंगे। आपको पुनः बता देना चाहूँगा कि अपनी क्लास के दौरान। चलिए थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं महत्वपूर्ण पंक्तियों। कुछ पंक्तियां जो इनकी पूछी जाती हैं, आप देखे हैं अधिकतर पूछी जाती हैं। निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को सूल। सबके ऊपर लगा टिक्कस की उड़ा होश मोरा, रोवई क चाहिए हंसी ठीठी ठठान कैसा। अंग्रेज राज सब, देखिए, अंग्रेज राज सुख साज सजे सब भारी, पै धन विदेश चली जात यह अति ख्वारी। अथ अंकमयी अथ मदिरास्वराज, अब और प्रेम के फंदे पर अंग्रेज स्तोत्र, ये इनकी कविता है। फिर इसी में आप देखेंगे इनका एक सवैया बहुत फेमस है, प्रेम माधुरी से लिया गया। मार्ग प्रेम को को समुझे हरिचंद यथारथ होत यथा है, लाभ कछु न पुकारन में बदनाम ही होन की सारी कथा है। जानत है जिय मेरो भली विधि और उपाय सबई बीरथा है।
बावरे हैं ब्रज के सिगरे मोहि नाहक पूछत कौन बीता है। क्या गजब की झांकी ये प्रस्तुत कर रहे हैं साथियों। समय अभाव होने के कारण मैं बहुत डिटेल में चर्चा नहीं कर पा रहा हूँ, नहीं तो एक एक पॉइंट पर हम चर्चा करते तो बड़ा लंबा समय लेते और एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से आप लोगों के जहान में उतारने का प्रयास करते। तो ये इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियाँ थी जिन पर हमने आपसे चर्चा किया। आइए अंतिम पॉइंट में इनकी कुछ रचनाओं को देख लेते हैं, फिर आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करने की आपसे इजाज़त चाहेंगे। तो देखिए इनकी महत्वपूर्ण काव्य रचनाएं भक्त सर्वस्व, प्रेम मालिका, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, उत्तरार्ध भक्तमाल, प्रेम प्रलाप, होली, मधु मुकुल, राग संग्रह, वर्षा विनोद, विनय प्रेम पचासा, फूलों का गुच्छा, और उसके बाद प्रेम फुलवारी, प्रेम फुलवारी, प्रेमाश्रु वर्षण, कृष्ण चरित्र, दान लीला, तन्मय लीला, नए जमाने की मुकरी, सुमनांजलि, बंदर सभा, हास्य व्यंग्य, बकरी विलाप हास्य व्यंग्य है। तो साथियों मैं बहुत प्रयास किया कि बहुत कम समय में, बहुत छोटे से सेशन में आपको आधुनिक काल की जो एक परिपाटी है, आधुनिक काल का जो एक स्वरूप है, जिस स्वरूप के माध्यम से आप अपने सेशन को आगे बढ़ा सकेंगे, आप चीज़ों को जान सकेंगे, उसको बताने का, उसको पढ़ाने का आपको प्रयास किया। यह मेरा प्रयास कैसा रहा आप ज़रूर बताइएगा एक कमेंट के माध्यम से। एक प्रश्न आप लोगों से मैं जान लेना चाहूँगा। चलिए एक प्रश्न जिसका जवाब आप सभी बच्चों को कमेंट करके देना है, जिसका जवाब आपको कमेंट के माध्यम से देना है। प्रश्न हमारा आपसे है, प्रश्न आपसे बहुत आसान सा प्रश्न है। बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन, बद्री नारायण, क्योंकि अभी हमने बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं किया, अगले सेशन में चर्चा करेंगे, इसी के अंतर्गत ही है बद्री नारायण, बद्री नारायण चौधरी, बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन, बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन उर्दू में किस नाम से कविता लिखते थे? उर्दू में किस नाम से, उर्दू में किस नाम से कविता लिखते थे? कविता लिखते थे। कमेंट करके जवाब देना है। ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ ए, बी, सी और डी। चलिए लिख लीजिए। आफताब, अब्र, नियाज, जकी। चलिए साथियों, कमेंट करके आपको जवाब देना है, क्योंकि हाथ से लिख रहे हैं इसलिए राइटिंग बहुत अच्छी नहीं बैठ रही है। इस प्रश्न का जवाब आप सभी मित्रों को कमेंट के माध्यम से देना है। कमेंट के माध्यम से इस प्रश्न का जवाब आपको देख देना है। देखेंगे कि आपने कितने बच्चों ने जवाब सही दिया है। आज का सेशन कैसा रहा साथियों, जवाब देने के साथ ही साथ आप सभी से ये अपेक्षा करता हूं कि यह सेशन मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा मदद हो सके, जानकारी को आप लोगों तक प्रेषित करने के लिए मैंने इस माध्यम से दिया है। यह सेशन कैसा रहा इस पर भी ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। बाकी हमारा बैच जो है साथियों, संभवतः 20-21 तारीख से मैं आपके बीच में पुनः होली के बाद दिखूंगा, जहां पर आपकी क्लासेस एकदम रेगुलर स्टार्ट हो जाएंगी। इस बीच में जो बच्चे प्रवेश लेना चाहते हैं बिल्कुल देर ना करें, आंख मूंद करके जुड़ें, समय पर जुड़ें। LT Grade की जो भर्ती आ रही उसमें जो सामान्य अध्ययन वाला सेशन है वह भी आपको अच्छे से कवर कराया जाएगा पूरी टीम के द्वारा। कहीं आपको जाना नहीं है। हिंदी के लिए यदि आप जुड़ना चाहते हो साथियों, मैं पुनः आपको बता देना चाहूँगा, सिलेक्शन चाहते हो या पढ़ना चाहते हो, केवल और केवल सिलेक्शन चाहते हो तो आंख मूंद करके SPSHUKLA EDUCATE संस्थान के साथ जुड़िए। आप पहली बार में यदि सफल होना चाहते हैं तो आज के लिए इस सेशन में इतना ही। Thanks for watching, all the best, take care, all of you. चला हो मगरू वहीं चरावा।